वित्य संकर्ट से जूज रही सरकारी विमानन कमपनी एर इंडिया जल्द बिखने वाली है। केंद्रे मंत्री हरदीप सिंग पुरी ने इस बात का संकेत दिया है। पुरी के मताबिक मूली लगाने के लिए इच्छुक पक्षों के लिए अपडेटा रूम खोल दिया गया है। वित्य बोलियों के लिए 64 दिन का समय होगा और उसके बाद सर्फ फैसला लेने और एरलाइन हस्तांतरित करने का फैसला होगा। केंद्रे मंतरी ने कहा कि एर इंडिया इस समय कमाई कर रहा है बावजूद इसके कमपनी को रोजाना 20 करोड रुपई का नुकसान हो रहा है। और कूप्रबंधन की वज़े से एर इंडिया का कुल कर्ज 70,000 करोड रुपई पर पहुंच चुका है।